आजम खाह साब निर्दोष साबित हुए कोट ने उनको परल बरी कर दिया तो फिर भी हरस्मेंट यहां पर हो रहा है मैं चाहता हूँ कि हरस्मेंट बंद किया जाए और और इसी हरस्मेंट का नतिया है कि एक शक्त में बयान दिया और रिपोर्ट कराई गई और कमिशनर साब के दबाव में किया यह उन्होंने बेहन भी दिया है तो यह सब कुछ लीगल हुआ है तो इस पर हमारी गवर्मेंट से मांग है कि गवर्मेंट इसमें लीगली देखे इसको और उनके खलाब भी कारवाई करें जो नहीं यह काम किया था उनको सदा दिलवाई और उनकी है पुलिस जाद जात्ची कर रही है उस जात्ची को रोका जाए तो सो तरीके से होती है एक जाने कारेकरम था आप नामपूर से मिले हैं चेंज हुआ मेरे पास तो मेंसेज आया कि आप बजाए हुआ जाने से कोई कोई कोट तो है लेकिन इनके इनके जो सर्किल में जो चीज आती है जो हरस्मेंट भला जा रहा है यहां पर यह अब भी उनके घर पर उनके रिष्टदारों के साथ हरस्मेंट हो रहा है वो नहीं होना चाहिए उन्हों कहा कि मैं इस पर पूरा तवज्जों दूंगा पूरी रत्यात करा वापस आने की भी को प्रिक्रिया चुलती हैं विदा पर पर के लेवल की बात है उस तरह उस तक हम ये बात पहुचाएंगे पिलिस की लगातार तो प्रिस नहीं होना चाहिए नहीं इसको बरदाश किए रहेगा नेसेसरी जितने भी इस टाइब के काम है जो विलावजे उनके रिष्टदारों को या उनसे मुतालिक लोगों को समाजबादी के जा रहा है तो ये मुनासिब नहीं है ये डियम साब ने वाइदा किया कि मैं इसको देखूंगा तो आपकी शिकायत कमिशनर साथ से है या डियम साथ सब्सक्राइब इस जाती शिकायत थे इनसुद बात रखने के लिए आयते के यहां पर यहां के माहौल में जो खराबियां ह कि जाती है यहां बुलाया था कि यहां के लोगों में जो हरस्मेंट है जो हरस्मेंट कैसे तुछ हुआ कि यहां को कि यहां कर सकते है यहां को कि यहां रखने कि नहीं यहां अ